कि यहां पर देखते हैं जैसे कि हम ने मिसल अभी अभ्यास लाद चालू किया था समय मिसल अभ्यास टेस्ट टू ठीक है जो पहला टेस्ट था मिसल अभ्यास का वह मैं आपको यहां पर पता चुका था तो जो भी अभी आपका PCS का एकजाम होना है अभी 12-24 में उसके लिए इसमें फोकस कर सकते हैं करीब हमारा पासौ टेस्ट है तो टेस्ट में आपके काफी यह टॉपिक कवर हो जाएंगे जैसे भी आपका इंसेंट इस्ट्री चल लाए जोगरोफी आएगा पॉल्टी आएग एक तो आपसे काफी ज़ए आपके आपके यहां पर टेस्ट के करएंगो सोचिद होकर मैसे मैं इसमें टिए पूर्ब नमदान लिए पस्तिम अलमिकपूर उत्तर सभासुक तैंगे टांगिट मों तृक है उसको मैच करते हैं क्वेस करने ृफो श G पूर जो है यह आलमगीर पूर रहे हैं जो आपका आर ऐसा कर के ता आप जrang सेयर पेखिल गहां पुर मेंता है से एक में आ रहें रहा है तो आपका यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आपको आंसर यह पन्सराइब यहां कर सकते हैं तो तो बीका थरी एक टू फीका थरी सी का फॉर और डी का फॉर ठीक है या आपका अन्सर यह वह जाए ठीक है स्टैप से अगला जैसे सेकंड नंबर कुस्टन है निम्रीकित में दिये गए वक्त यहाप पर आ यहां पर कफंड दिये हो है इसको देख लिए हैं तो सब्सक्राइ व हिंखा पहले बोले संग सभवथा इसकी महत्पूर्ण विसेश्वता थी ठीक है बात सही है तो क्या है अब यह बहुता हिसे संब्दित है तो उनली एक सब्सक्राइब क्या आपका दूसरा करता होता है क्यों कि रिखाऊ एक व्यक्ष्य नहीं करता है बात तो स्टेट्मेंट जो सही होगी दोनों बट क्या है एक निलगा दिया कि हरपन साइट से लेटर वह भी ठीक है बट यहां पर जूजिस की बात की जा रही है उससे आपको समझना है ठीक है मतलब मेरा यह है यहां यूगल समाजियों के साथ पराप्त हुए है ठीक है तो आपको बताने हैं आपका करेक्ट होगा ठीक है यह जब बोला एक गुप्त कालिन स्थल है गलत है अपका यह क्या है शिंदु घाटी सब्विता इस थल है ठीक है तो पहला श्टेटमेंट क्या है आपसे आपका गलत हता है ठीक है तो यह पहला गलत होगा दूसरा क्या है यहां से योगल समाधियों के साज़ पर आप दो है आर थर्टी सेवन सा सिंदु सब्विता के संब्वन में वो क्या है यह एक हडपन सोरी आपकी कबर का है हडपा में यह राविन अदी के किनारे इस्थित एक जो बारी उतकरन खरता की दैरान सामनी उनके दवरा यहां पर अन्नागार कब्रिस्तान बना हुआ है तो स्रमि के पांचचरण प्राप्त होते हैं यहां से अबन की पुझ आने के साथ कुट्य को यहां दफलाने का साच मिलता है थीं है तो देखते हैं पांचवाभ नम्बर में तो देखो हमारे रोबर है इसको देख लेते हैं रोपड यहां से संस्कृति के पांच चरण पराफ्ट होती थी तो इसका अंसर प्रेट हो जाएगा छटा नमर कुस्षिन देखते हैं इसका सब्दी कर्थ होता है काली रंग की चूडियां यह सेंदों अगर साजिस्थान हनुमान गड़ के जिले काली रंग की चूडियां तो मारा क्या आंसर हो जाएगा सी इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला क्या साथवा नमर कुस्षिन है विचार कीजिए यहां से एक किले का साच मिला है इसके चारों और रच्छा प्राचीर निर्मित थी ठीक है तो यहां पर जो हमारा अंसर अगरिवेदियां लाजवर्द मायन के हाल की आकर्थि यहां पर मिलें तो कहां पर मिलें यह मिलेंगे आपके बनावली ठीक है बनावली इसका भी यहां पर आंसर करेक्ट होगा बनावली यह हर्याना के हिसार जिलेगे में स्थित है ठीक है इस जो स्थाल यहां पर काली बंगा की तरह हडपा के पूर्व हडपा करें दोनों की यहांपर सख्रथी को आतयुक्त मेंसे किस स्फटल को ॉलंकरत इसींचों के साथ यहां पर यहां पर मिलें गउसर हो, थी यहांपर को इस्थान पर घ्र में होता है, यहांपर यह पूछा है. तो आंसर आपको हो जाए कि लोथल में अर्थ मुर्गों का घर होता है राइट मुहन जोड़ों का अर्थ मुम्द्व को का टीला सी यहां पर इसका अंसर करेट हो जाएगा लोथल अगला देखते ग्यार नमर वोजन को निम लिखित में यहांपर क्या सुमेल करना मैस करना पर जो जो अपका रावी नदी करें है यह उसको चछटोलो सिंदू हो गया हडप्पा भी हो गया और आपका काली भंगा भी हो गया थीक तो हो सिंतुर तुयां नहीं दिया तो तीनों बाते सही है तो टी इसका अंसर कर्ड अजय गा बारो नमें बोस्पांसर वह सब्कर्ण कौन से मंदित थे यह संबंदित थे गोपाल मजूंदार ठीक है उनका करेक्ट अंसर होगा है अगरा देखते हैं तेरे नम्मर गोशन कि निम्रीकित में से समयलिस करना है कौन से अंपर सही समयलिस है कि धोला वीरा गुजरात ठीक है और मांटो मोंगली जिला तो इसमें से कौन से करेक्ट है हमारा हमारा दो बाते करेक्ट है पहला और तीसरा ठीक है पहला और तीसरा यहां पर हमारा क्या होगा करेक्ट होगा थार्टी नम्बर में पहला और तीसरा अगला देखते हैं, आम पर 14 नमबर कोश्टन को, सिंद्यूस अबिता का धौला वीरा नगार, निम्री किसमें से किस नदी के तड़ पर इस थे, जो धौला वीरा है सिंद्यूस वाजी का, यह किस नदी के तड़ पर, इस थे 40 नमबर कोश्टन, ठीक है? यह इस्तित है लूनी नदी के तड़ पर ठीक है बी इसका करेक्ट आंसर होगा 50 नंबर हुआ हम लिके में से सुमेलित करना है तो काली बंगा राजिस्थान कोट दीजी सिंद्परांथ रंगपूर हर्याना तो है कौन सा मैच करना है कौन सा सही मैच हो बताना है आपको ठीक ह बंगा घघंध काहिए तो हो सिंद्परांथ रंगपूर है और कराली बंगा गणांधा हिए और चीट काहई यह से दहुन साइज करत्द पाया इसको मेलिक है लेहान तो बिके करना तो के काकलिंगा गगर्न दी कोट दीजी a रंगपूर ब्यास नहीं ठीक है तो मैच करना है सोला नंबर में क्या इसका अंसर होगा तो देखो इसमें मैं आपका आलेटी उपपर बता भी चुका हूँ कौन-कौन से नदी किसके किनारे सिरें तो यह पर जो आंसर हमारा होगा एक और दो करेट है कालिवंगा अगर नदी कोट देजी सिंदो नदी ठीक है जो आपका रंगपूर है यह आपका क्या है जो मादर नदी है ठीक है मादर जो नदी है उस तर्टेस्थित है गुजरात में तो यह पर क्या है यह व्यास नदी नहीं होगा तो तीन यह से गलत हो जाएगा एक दो इसका अंसर हो जाएगा तो मारा इसका करेट अंसर है ठीक है तो यह संबंदित होगा आपका फजल एहमस से ठीक है फजल एहमस से संबंदित है अगला क्या एटी नमबर कुछन अठारा नमबर सुची एक सुची दो को मैच करना है रोपड लोथल आलमगीरपूर बनावली ठीक है है तो देख लेते हैं रोपड जो है आपका सत्ला जिनादी एक फोर राइट है कि बी का क्या हो जाएगा लोथल भगवा नदी ठीक है और स्टी का टू अलमगीरपूर हिंड़ नदी बाकि आप मैच कर सकते तो यहां पर डी मैच होगा इसे करके राइट अठारा का डी इसका अंसर होगा अगला द कि पंजाब में ठीक है पंजाब में सचलन जनर्ज का तिनार रहात बी का क्या है अगला देखते हैं पर इसका करिक्ट रूजरेग कि बनावली कि बनावली क्या है 1974 में रंगोई मतलब क्या है रंगोई नजी कटपड़ से तब रविन नाट बिशे से समझ देते हैं हर्याना का जिला जो हिसार है यहां से इससे लगा हुए ठीक है अगला देखते हैं टूंटीवर नमर गुष्टन लोथल आलमगीरपूर बनावली फिर से कोस्टन में पूछा विस टाइप से ही तो इसको भी देख लेते हैं क्या है यहां से लोथल तो यहांपर टी आंसर करें तीनों बाते मैंच करता है लोथल भी आपको गुजरात में आलमगीरपूर पर बनावली आपका हर्याणम जैसा मैंने आपको भी बताया तो हमारा क्या हो जाएगा अंसर इसका 21 का डीस का गरेक्ट अंसर रो जाएगा 22 नंबर गोसल देखते हैं कि सब्सक्रा के निवासियों त्वरा आयातित वस्तु है इन में से किस इस्थान से सम्मेंदित थी ठीक है जो बताना है 22 नंबर गोसल में अगरे पर है तांबा खेतेडी राजिस्थान बलोशिस्थान कीमती पथर जो आपके है बलुचिस्थान राजिस्थान नहां नहीं है तो तीन का ड़ल अंसर पर जाएगा 22 का ए 23 देखते है सिंद्यू सब्वेता के लोगों द्वारा टिन का मुख्यता आयात किया जाता था ठीक है तिन का जो मुख्यता आयात किया जाता था क्या है तो यह किया जाता था आपका टिन था इरान अफगानिस्तान से ठीक है तो हमारा करेक्ट आंसर नहीं से 23 का यह हो जाएगा इरान से अगले 24 नंबर कुसमें देखते हैं जिन्द्व सब्बेता की निवासिये दोरा आयतित वस्तुवें समंदित इस्थान समंदित हैं चांदी फिरोजा और आपका लाजवर्थ मड़ी चांदी आपका है इरान से ठीक है मुसपोटा मिया जो फिरोजा है इरान से यह भी आपका आपका लाजवर्थ मड़ी है यह आपका बदक्सां यह आपसे हैं तो तीनों बाते यहां पर क्या है करेक्ट है तो डीस का करेक्ट अंसर हो जाएगा 25 नंबर नीचे दिए गए यह वारा कतन दिए हो है देखते हैं सिंद्ध घाटी सब्वेता के निवासियों का समाजीक जीवन बहुत उन्नत साधा बहुत सरल था यह बात है दूसरी बात कि समाज में अधिकांस व्यक्ति उच मद्यम के से लिके थे ठीक है जोसे से पूछे कौन सा स सब्सक्राइब यह अग्यां पर इस समाज में निवास करते थे लो उनका अधिकांस जो भ्यक्ति से उनका उच्छ और लिके तो दोनों बातें सभी बोला है इसले मैच करती ही दोनों बात लिए तो दोनों बात यह यहां से करेंटांस हो जागो 25 का ए ठीक है अग्ला देख सिंदु सब्यता के संदम निम्लिकित कर्थों पर विचार करना है इस काल में इस्तरी और पुर्सों की बेच बूसा लगबास समान हुआ करती थी समाज के विभीन वर्गों की चार सेड़ियां में हुआ करती थी ठीक है तो यहां पर इसको बताने कौन साय स्टेट्मेंट में इसमें करेट होगा तो दोनों बाते आपर क्या है सही बोला है समाज के जो विभीन वर्ग थे इसमें चार सेलियां वह करती थी ठीक है चार सेलियां करती थी पर्थम गुदुजीवी वर्ग में है नो जिसमें पुरुषी रोची कि सतागी सब समयल होते थे और इस तरी सब्सक्राइब करना है इस काल में अस्थियों का प्रियोग अभूसर बनाने किया था पूरुस वर्ग अभूसर धरन नहीं करता था इसमें पताने कौन सा स्ट्रेट्मेंट आपका सई होगा 27 में ठीक है यहां पर जो एक बात करेंट है दूसरी बात क्या है जो बोला है पर पूरुस डड़ी रखते हैं पूरुस उस तरह जो पूरुस उस तरह का उपयोग करते थे आभूसर लोग इस्तरी एवं पूरुसर दोनों के दोरा है यहां पर समाम रूप से किया जाए ता अबुसर सोना तामबा चांदी कोठी और सीब तथा हड्डियों की किमती पत थे तुम्हारा इस का कारेक्ट रांसर होगा 27 28 28 को सिंद्धु गाटी सब्वेता या सिंदु सब्वेता कि संद्व ने लिखत करता विचार करना इस काल में सवों केवल जलाने के पर था थी कभी-कभी सरीर में पसू पच्चियों को खाने के लिए छोड़ दिया जाता था ठ इस समय के लोग जो थे मरतों को भूमी में गाड़ते थे और कभी-कभी क्या सरीर को पसू पच्चियों करने के छोड़ते थे ठीक है कुछ समय बाद ये लोग मिरत को के उसेसों को घड़े में बंद करके गाड़ने लगे थे इसमें मेरत जो ब्रक्ति हैं उसकी पसंद की जिससे बीघ्र जोब काफी टाम जो देखते हैं कि यहां से प्राप्ट हुआ यहां से तो का एक आखड़े लगा एक तो उसका यूज करते होंगे तो क्या होगा तो हमारा भी यहां पर इसका करेटांसर होगा उनली दो पहला यहां पर गलत है ठीक है अग्ला देता है तो 29 को 29 कौस्तन को 29 309 को बोला है कि इस अधैक सब्सक्राइब में घरों में उपच्चे कैजने वाले बरतन काइस होने का कोई साथ नहीं मिलता यह बोला है यह कच्च्य मिल्टी के बने होते थे वर्तन तो मैं से कौन सा साई है यह पूछा है टेक है ट्रून्टि जान करना के जो हमारे घर थे उनमें उपयों के जर्मादाशी के समलागरी थे उनमें tambe kansa mity लकडी इन सब एपयों किया जाता था ठीक है उसके अगन कर यहां पर किया जाता था जिस ते उन पर क्या है पॉर्लिष और बी खीजाती थी उन्हें वीबिन और न्याथों का भी घ्यान था जैसे सोना चांडी तांसाने ये सब क्या भी घ्यान था तो यहां पर क्या तो क्या डी इसका करेट अंदर सब्सक्राइब दजलाफ रात नजियों की भूमी वाले शेतर से हडपा वासियों की वड़जीक संबन थे तो इन में से कौन सो सभी बताना है थार्टीवल में तो थार्टीवल हमारा यहां पर बीर स्टेटमेंट करेटा पहली बात गलत है इस काल के लोग धातों मुद्रग अभी प्रियोग थार्टीटू में बोला है इसमें यह और दो स्टेटमेंट दिये हैं अपको दिखने जुरत नहीं पड़ी तो मैंने दोनों बाते आपको बता दी कि दोनों बाते सही हैं तो आप बीस का अंसर हो जाएगा अगला देखते हैं थर्टी थ्री नंबर कुशन सिंद्धू सब्वेता के संदब में विशार करना है यहां स्रेट नागरिक पालिका सासन मिवस्ता के संकेत मिलते हैं सासन तथा सासित प्राया संगर्स होते रहते हैं इसमें तो कौन सा गाटी सब्वेता व्यापारी कुलीन तंद्र ना होकर एक सकतिसाली केंदरी सिरकार थी ठीक है क्या होगा पहली बात यांपर सही है अगला क्या है यहां स्रेश्ट नागर पालिका स्रक्ष जो सासन मिवस्ता था उसके संकेत मिलते हैं जैसा कि मैंने आपको बदाया स्टेट्मेंट में ठीक है संपूर घाटी की दो राजधानियां हडपाईवा मौन जोड़ों थी दूर्ख भावन आउस यहां पर इस से ग्यात होता है ठ ठीक है अगला देखते हैं 34 ओली एक करेट था उसका 34 अगरबद नापने तोलने का समान साधन मैलाओं की निरंतर इस्थती इसमें से क्या सई है ठीक है क्या इसमें से सही उत्तर है आपको यह बताना है 34 में तो 34 में क्या है यहां पर एक दो बाते हैं जो हमारी करेट है मैलाओं के निरंतर इस्थती थी वह गलत होगा अपका दो स्टेटमेंट या करेट होंगा पहला और दूसरा ठीक है 34 35 नंबर कोश्चन लेखते हैं इस काल के लोग बुन्ने कातने की कला से परचित थे इस समय लेखन कला का विश्कार नहीं हुआ था ठीक है तो देख ले थे 35 में क्या होगा यहां पर देखो इसमें जो है अंसर में इनको भवनिर्मान कला का ग्यान था ठीक है मिट्टी के बरतनों पर चितरकारी पॉलिस को पर दने कातने की कला से वी परचित थे इस समय लेखन कला का विश्कार हो छुका था किन्तों इनकी लिपी चित्रकला में अवस्था में कि इनका बोल लाए कि यहां पर 35 में बोल लाए कि इस में से इस लेखन के समय कला का विसकार नहीं वुआ था गलत है कला का विसकार जीसा मनें बताया हो चुका थे ठीक तो यहां पर दूसरा गलत होगा उली वन श्टेटमेंट आपके यहां पर करेक्ट होगा 35A Track 36 एक विर स्टेट्मेंट दिया हो हैं सिंदु सब्विता के मौरें पक्किंटी जथा पथर से हुआ करतीती इनका उपयोग सिक्के के रूप में होता था तो उस में मताने कौन सा स्टेट्मेंट आपका कारेक्ट हो गया ठीक है दोनुं बात यहां पर क्या है लेकिन यह बात जो है वो सही बोला है ऑज दूसरी बात जो है यह गलत है इनका उपयोग सिख्के ग्रूप में नहीं होता था यह गलत होगा आपका अंपर अछिए करेक्ट होगा तो तो इन तीनों को देखना है और बताना है कौन से स्टेटमेंट अपके यहां पर करेक्ट होगा ठीक है तो दिकूं से प्रचलित जो प्रथाय थी ऐसी काल से यहां पर पैचलत में प्रचलित में रही हैं ठीक है तो समलों पत देती पर अधारित मॉप कोल पढ़ा ली यह भी थी नंगर नेवजन पढ़ा ली यह भी थी बहु फसली वकसी वरस था यह भी थी मोरों का प्योग यह था पसुप धर्मिक महुत यह था आंधरी को पावाबार यह भी था मतलब यह सब यहां पर क्या है इनके द सब्सक्राइब यहां धार्मिक एवां उपस्थित जो यहां पर वर्चस यहां पर नहीं थे ठीक है उस काल में भारत में कपास के बस्त्र बनाया जाते जहां तक कि सबसे पहले कपास उत्पादन का ही स्थ्रे सिंद्धु गाठी सब्वेता को दिया जाता है याद रखने है आपको भी मेटका की गुफायं बोपाल से 45 किलमेंटर पस्चिम में स्थित है ठीक है इन कोफाओं के सेल चित्रों में हाथी ही रहा जैसे चित्रे ही यहां पर इसका बनाएं के तन में तो यहां पर क्या दोनों बात यहां पर करेट होंगे 38 में अगला क्या 39 39 जिस भीम बेटका है वो मैंने उपरी बता दिया आपको भी मेटका कोफां सिंद्धु गाठी सब्वेता से संब्वन नित थी सबसे पहले कपास पतन के सरे सिंद्धु पाई चुका हूं दोनों बाते क्या है यहां पर करेक्ट है ठीक है ठीक है तो सोडी धीम बेटकर गोफां सिंद्धु गाठी सब बेता में पाई जाती थी यह मैंने कि इसमें क्या पूछे कौन सा साही है थर्टी जैन है थर्टी जैन में थर्टी जैन में देखो बी यहां पर करेक्ट होगा इसका सबसे पहले कापास को पदन सब्सक्राइब दिया था लेकिन मैंने आपको बताया जो भीम बेटका कि गुफा है बोपाल से तो यहां से बपाल से कोई मतलब नहीं इसका सिंद्धुगाठी सब्सक्राइब ठीक है तो हमारे यह का गरत होगा पहला उनली दो यहां पर इसका करेक्ट रोगब भी ठीक है थर्टी नियन कभी अगरा देखते हैं फूर्टी नंबर कॉस्टन जो लाश्ट कॉस्टन है व में से बोलना है कौन सक्षाई है तो देखो सिंद्धुगाठी सब्सक्राइब लोग मूर्ती कला निरतिकला से परचित थे क्योंकि कई निरत वस्था यहां पर मूरो पर अंकित नदी बैल सुन्दर अकरतियां पर कलात्मक यहां पर परचे देती हैं ठीक है तो यहां पर यहां पर अंसर हो जाएगा दोनों बात यहां सही बोल ला है कर दो दो कर देना है नैक्टी घdos कर देट करते रही और काफी है आपके हर सब्सक्रेट के क्वर हो जाएंगे ड़े Turns को टॉपिक बताए वो आप टॉपिक भी पढ़ सकते हैं तो यहां से कोश्चन आपके सब कवर हो जाएंगे तरह से टेस्ट है ठीक है मैं आपको देखते चलता हूं तो आप थोड़ा सब देख के इसको अंसर दे दिये करिये अपना अपने मन में रखें कि जिए कि कौन सा है तो इसके बाद अंसर अपना मैंच के लिए गर क्यों सा सही है ठीक है तो स्टाट करते हैं तीसरा टेस्ट नेक्ट वीडियो में आल दा बेट थैंक्यों